हेलो फ्रेंट्स मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है तो ये देखिए आज मैंने कितना ही सुन्दत सा ये डोर्मेट बनाया है इसे मैंने वेश्ट पड़ी हुई साडियों की हैप से बनाया है जो देखने में काफी सुन्दा लग रहा है ओक तो चलिए इस वीडियों को बनाना सुरू करते हैं आज हम पुरानी साडियों मैंसे डोर्मेट बनाएंगे तो मैंने यहाँ पर साडियों मैंसे ये स्ट्रिप कट कर ली है और इनके मैंने ये गोले बना ली है तो मैंने यहाँ पर एक एक इंची की इस्ट्रेप कट कर लिए है यह देखिए तो जितनी भी हम इसमें साडिया लेंगे उसमें से हम एक एक इंची की इस्ट्रेप कट कर लेंगे इससे मोटी नहीं करेंगे नहीं तो हमारा जो पाइदान है वो बुनेगा नहीं तो यह देख तो यहां पर मैंने इसे अच्छे से नौट कर लिया है तो अब हम यहां पर फंदी डालेंगे तो जितना भी बड़ा हमें यह डोर्मेट बनाना है उतने हम इसमें यह फंदे डाल कर लेंगे तो देखिए इस तरह से गुमाया और इसमें डाल दिया यह हमारी श्टिफ है इस तरह से किया और इसे इसमें डाल दिया तो मैंने यहां पके टोटल 20 भंद्र डाल लिये हैं तो अब हम इससे बुनेंगे तो दूसरी सलाई लेंगे जो फन्दा हमने डाला हुआ है इसके अंदर हम सलाई को डालेंगे ये देखे इस तरह से वो सलाई के उपर से हम इसे ऐसे गुमाएंगे अब हम इसे इस तरीके से निकाल देंगे फर से दूसरा लेंगे तो मैंने इसे पूरा भूल लिया है इसी तरह से हम इसमें सलाई फिरते जाएंगे और इसका एक चौकोर बना के त्यार कर लेंगे तो इसकी चौकोर कली बनानी है तो हमें इसमें कुछ नहीं करना ना ही कोई फंदा कटाना है ना ही बढ़ाना है सिर्फ इसी तरह से हमें ये बुन के त्यार करना है तो ये देखिए इसी तरह से बुनना है पूरा और जब हमारी ये पूरा ये रो पूरी बन जाएगी फिर हम दूसरी रो शुरू कर देंगे तो इसका हमें चौको डिब्बा बनाना है तो इसे हम पूरा बना लेते हैं तो इसी तरह से हम इसे आंगे की साइड में बढ़ाते जाएंगे इसे बुनते हुए बढ़ाते जाएंगे और इसका एक चौकोर कली बनाके त्यार कर लेंगे तो हमें इसमें कुछ भी नहीं करना है सिर्फ इसी तरह से इसको बुल लेते हैं तो जितनी भी बड़ी मुझे यह कली बनानी थी उतनी मैंने इसको बना लिया है तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर यह चौको डिब्बा बनाया है तो अब हम यह फंदे उतारेंगे तो दो फंदों का हम एक करेंगे तो यह देखिए इस तरह से दो फंदे लेंगे और इसका हम एक कर देंगे तो जो हमारा इस वाली सलाई में जो एक फंदा है इसे हम इसी में उतार देंगे और फिर से हम दो फंदे लेंगे उसका एक करेंगे तो फिर से हम इस फंदे को इसी में उतार देंगे और फिर से दो का एक कर लेंगे ये दीखिए इस थार से हमारे फंदे इतरते जा रहे हैं अगर आपकी इस तरह से स्थिफ खतम हो गयी हो तो आपके सरसे इसमें श्रिफ जोंट कर सकते हैं ना ही आपको इसमें कोई नौट लगानी Όगी और ना कुछ और करणा होगा और ना ही ह्मारी डॉर्मेट मैठम है उसमें कोई गाज़ पड़ेगी। कि टो इसे हम इस तर्द से जॉइंट करेंगे गें तो इसमें एस तर्द से लेंगे इस बीछ को और इस तरह से हम इसे घुमा देंगे और इस फंदे को हम इसी में उतार लेंगे और फिर से हम दो का एक कर देंगे तो ऐसे हम इन सारी फंदों को उतार लेंगे तो यह हमारा एक फंदा बचके आया है यहाँ पर अब हम क्या करेंगे कि जो हमारी ज्यादा इस्टिफ है इसे हम कट कर देंगे और इसे हम थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे तो इस तरह से हमने इसे यहाँ पर इस फंदे को निकाल दिया है और इसे हम यहाँ पर कट कर देंगे जो भी एक्षा है तो यह देखिए हमारी चौकुर कली बनके तियार हो गई है तो ये देखिए इस कली को भी मैंने बना लिया है तो इसी तरह से हम ये पिंक वाली कली बना लेंगे तो ये देखिए पिंक से भी मैंने यहाँ पर ये कली बना लिया है आप चाहें तो इन फंदों को ना उतार हैं उसके बाद आप पिंक को इसमें जोइन कर सकते हैं इस तरह से भी बना सकते हैं तो ये देखिए मैंने यहाँ पर एक कली इस तरह से भी बनाए हुई है तो मुझे यहाँ पर ये टोटल चार कलियां मनाने थी तो मैंने चारों को बना लिया है ये देखिए चार कल्यों को मैंने बना लिया है, तो दो को मैंने अलग बना लिया है, आप इस तरह से भी बना सकते हैं, और आप इसे इस तरह से भी बना सकते हैं, इन चार कल्यों को आपस मैं सिल लेंगे, तो कैसे भी हम इसे स्टूरू कर लेंगे, तो मैंने यहाँ पर थोड़ी सी मौट देगा नहीं ज़ी दाद से ना पस सिधा सीधा सिल लेंगे फिर उसके बाद ऐसे सिल लेंगे तो यह देखे इन चारों को मैंने शिल लिया है तो अगर आपको मेरे यह वीडियो पसंद नाए तो फ्लीस मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राब और सेयर कर तो भी मिलेंगे नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाए बाए